हेलो स्टुडेंट तोड़ेंगे लेशन 2 लेशन 2 टोपिक इस सिंगुलर और लूरल नाउंस आज हम क्या पढ़ेंगे सिंगुलर और लूरल नाउंस अभी लेशन बन में हमने कोंबर नाउन और प्रोपर नाउन पढ़ा था लेकिन यहां भी लेशन 2 सेकेंट में सिंगुलर और और प्लूरल नाउंस के बारे में स्टेडी करेंगे तो यूँआब तो ओपन यूर रामर बूक पेस नमबर 9 सिंगुलर नाउंस अ सिंगुलर नाउंस वन परसर वन प्रेस वन अनिमल और वन तिंग तो यह आपका देपिनेशन ओ सिंगुलर नाउंस हम्यां पर देखिए इस सिंगुलर नाउंस नाउंस आउ लूँ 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 नच लूँ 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 सच classified친 सच Clerk इरा day इसमर्ण वयद्स कि किनो भींग इर कि ओsmुलाई नूंग्स दिम्रो फजून लाई लुटन स भी दोसी स्यंग नूंड prawda मैं ले लूट इर। दर्थ तरफ ननूंग्स One animal or and one things जो नाम है, ननि की जो नाम क्या बताता हमी किसी प्रेस कने, परसन मेफ, एनिमर देब हुअ वार फिंग कने तो हम यहाँ पे देखेंगे शिर्फ वाई बनिर्ण क्या श्याइन में बताइगा वाई परसान क्या आइन लेगा या नहीं एनिमर के नान में बताएगा वान परसंट के नान लेगा या किसी भी वान ठीक करें वह क्या है सिंगुलर नाउन और हम नेफ्स्ट पढ़ेंगे प्लूरल नाउन जो प्लूरल नाउन होता है वह उसमें बहुत सारे आते हूं जैसे कि हम सीता, गीता, राम, मोहान, सोहा यह सारे नेफ्स क्या है प्लूरल बठाएगे आपे अभी हम सिंगुलर प्लूर फोकस करेंगे सिंगुलर नाउन्स में की सिंगुलर नाउन्स ज्या होता है तो हम देखेंगे एक्जाम्बल पर्स्ट यहांपे क्या नहीं कहार आना हुझे पर्सन है पर्सन का क्या परेंगे आपे नेम राइपने जैसे कि राम तो यह किसका नेम है एक पर्सन का नेम है और केवल इतने पर्सन का नेम है अनली वाल जैन सेकेड एक्जाम्बल इस एक्जाम्बल इस प्लेस हम प्लेस में कोई सभी प्लेस का नेम राइट कर सकते है एक्जाम्बल भी नहीं है आपे प्लेस करेंगे जब पूर्स तो यह आपका प्लेस एक्जाम्बल हो गया यह आपका प्लेस कर सकते है यह आपका प्लेस एक्जाम्बल इस एक्जाम्बल का नेम्बल तो यह आपका सिंगुलर नाम के इसांटर हो गया हम किसी भी किसी भी परसंट के एक ही परसंट के बारे में हम टॉकिंग करते हैं उसी के बारे में बताते हैं वही क्या है आपका परसंट सिंगुलर नाम दें वाट प्लेस एक्जांपल इस जाग्फू दें थार नूमर वाट एडिवर काउ थार शिर्फ इसके बारे में ही एडिवर के बारे में देखेंगे तो अब सिर्फ काउपनी ही बाते खरेंगे फोकस करेंगे तो यह आपका सिंगुलर नाम का डेफिमेशन हो गया और यह उसके एक्जांपल्स जैसे मैं आपको यहां में पिक्चर दिखाऊंगी जैसे कि यहां में क्या है वाट सॉल्जर है तो अब इस सिर्फ वाट सॉल्जर के लिए आपको बात्य करते हैं वो क्या है आपको सिंगुलर नाम और अदर उनके बारे में रित करते हैं यहां पर जैसे कि इसक्वाफल के लिए कार कि यहां पर यहां पर वन कार है तो यह क्या है? जान है भी अगर टू कार रहते तो क्या हो जाता प्लूरल डाउंस उसको फिर हाँ कार नहीं बोलते क्या बोलते कर्स और यहां पे कार कित्धा कर रहा है एक तो यह क्या है आपका सिंगुलर जैसे कि एक्जापल दे लिए मैं आपको यहां कुछ बना के बता रहे हूं हाँ, पस्नमा में प्रेख अपके प्रेख लिए पारा आपही कि कि अपान मे vorher है? तो अपी आपन नाओ? आपन DAN आप न कि अवस्त नापन मे गाना? START किसके एक्जाम्बल हो गया है, सिंदुरा राम को, वन स्टार, वन स्ट्रार, वन लिप, और वन प्रेंगल, वन सर्पल, अब हम सेकेंड नमबर में देखेंगे, किसकी डेफिनेस है, प्लूरल नाउट्स, I hope you will understand this, किसकेंगे, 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 किस करेंगें? तो, फुर्से में को प्लूरल णंग पंद ने पिचने कनाना, धासिए और जब वियुुों किसी भी थे धिचनर को किसी भी इनिमर्स को किसी भी चीज को हम क्या नहीं कर सकते हैं काउंट नहीं कर सकते हैं या तो एक से ज़ादा रहता है वो प्लूरल लाउन में आता है इसमें आता है प्लूरल लाउन में आयुड़ेंसंद्ट एर जाह्ट अः आयुड़ेंसंद्ट देर आद more than one we use the plural plural so here plural when we get found the items and there are more than what we use the plural fonts. जब एक से इचाद आ रहते हैं वो क्या कहलाती हैं? हम हिंदी पर पढ़ते हैं ना? बहु अच्छा. एक बहु अच्छा. वैसे ही आपे singular and plural. तो आप plural and singular देख चुगे हैं हम singular में एक बच्छा होता है जैसे की एक इस्टार, एक एक एनिमल, एक परसार, एक फिंग. वैसे हम उसका ज़िस्ट पढ़ेंगे plural nouns में. तो हम यहाँ पर देखेंगे more than one is called singular nouns. तो एक से ज़ाते जो रहते हैं उसको हम इसमें write करते हैं plural forms में. इसमें write करते हैं plural forms में. तो यहाँ पर हम example देखेंगे जैसे की हम यहाँ पर star लिया क्या है. कित्री star है? टू. एक और एक पर देखेंगे तो कित्री star हो जाएंगे? three stars. तो यह क्या है आपका singular नाम का example? stars. इसको क्या मुलेगे? stars. यह ट्राइडल है यह ट्राइडल है यह ट्राइडल है 1,2,3,4,5 अभी हम इसको काउंट कर सकते हैं बट plural नाम में ऐसा नहीं है कि हम जो काउंट कर सकते हैं उस ही को write करें. Uncountable है रहता है हम जिसको जिसकी गिंती नहीं कर सकते हैं वो भी हम उसको किस में आपना सकते हैं plural नाम में हम singular नाम में type नहीं करें क्योंगी वो एक से जादा रहता है और एक से जादा किस में आएं? plural नाम में तो यह ट्राइंगल है 1,2,3,4,5 ट्राइंगल है तो यह क्या हो गया? plural मैं आपको बुक से कुछ पिक्चर दिखा रही तो आपको देखने हैं 6 तो यह आपका plural का example हो गया है अब जैसे मैंने आपको यहां पर यह बना के आपको singular पर समझाया है वैसे इसको हम plural form रेचेंज काएंगे जैसे यहां पर कितना इस्टार है? 1 बैठा, plural में देखेंगे तो 1 star में रहेंगा कितना इस्टार हो जाएंगे? 2 भी हो सकता है, 3 भी हो सकता है और 3 से जाद भी हो सकता है आज का अंखे पर रगता है? उसको रहा? plural dance के रहेंगे वो? form change हो गया इसका इस्टार हो देशे के नावरे हां पर कितना इस्टे रहाना है? 1 बटाप यहां पर form change करेंगे plural comment 2 2 3 4 और 5 भी हो सकता है अंखेंगे जाद भी हो सकता है और 3 अंखेंगे लीड यहां पर कितना लीड है? only one singular में कितना रहता है? one यहां पर हम देखेंगे लिए तो कितना हो जाएगा 2 3 4 5 5 6 7 हो सकता है और बहुत सार हो सकता है 4 4 4 4 4 5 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 6 5 6 6 7 7 8 9 9 9 9 10 10 10 11 12 11 12 14 14 15 15 15 15 15 15 15 15 15 16 18 18 16 16 18 18 19 18 20 20 20